कि जो केसरी के लाल, मेरा छोटा सा एक काम, मेरी राम जी से कह देना जय श्री राम।
तो हेलो, कैसे हो आप लोग? I hope अच्छे ही होंगे। और कैसे होंगे? तो मुझे एक कमेंट आया था और मुझे लगा कि इस कमेंट पे वीडियो बनानी चाहिए क्योंकि बहुत ही इम्पोर्टेंट डाउट है आप लोगों का। तो कमेंट है कि इंटरव्यू में रिएक्ट जेएस के क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं कि javascript के? ऑब्वियसली बात है, आपके मन में डाउट आएगा कि हम रिएक्ट के इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो हमको javascript पूछेंगे कि रिएक्ट पूछेंगे। देखिए, एक चीज़ मैं जो क्लियर करना चाहूँगा वो ये है कि React JS is a library not language, but JavaScript is a language. JavaScript के ऊपर ही रिएक्ट जेएस बना है। इसको मैं एक छोटे से एग्जांपल के साथ समझाना चाहूंगा। रिएक्ट जेएस को आप ब्रांचेस समझ सकते हो। वो जो पेड़ की ब्रांचेस नहीं होती, टहनियाँ पतली पतली, वो रिएक्ट जेएस है। और जो javascript है वो पूरा पेड़ है। अब एक पेड़ की जरूरी तो नहीं है कि एक ही ब्रांच होगी, मल्टीपल ब्रांचेस हो सकती है। उसी तरह रिएक्ट जेएस है, व्यू जेएस है, एंगुलर जेएस है, और आने वाले टाइम में और भी फ्रेमवर्क लाइब्रेरी निकल के आएगी। लेकिन ये जो लाइब्रेरी फ्रेमवर्क वो कहाँ से निकल रहे हैं? पेड़ के अंदर से। और पेड़ क्या है? javascript, ऑब्वियसली बात है। तो आपको अपना पेड़ मजबूत करना है, उसकी जो रूट है, जड़ है, उसको मजबूत करना है। तो javascript की फाउंडेशन आपको स्ट्रॉन्ग करनी है। जितनी ज्यादा आपकी फाउंडेशन मजबूत होगी, रूट मजबूत होगी, उतना ही बड़ा आपका पेड़ होगा और उतनी ही लंबी आपकी ब्रांचेस निकलेगी। तो ब्रांचेस का मतलब आप समझ सकते हो फ्रेमवर्क और लाइब्रेरी। तो रिएक्ट जेएस क्या है? एक ब्रांच है, है ना, पेड़ नहीं है। पेड़ है javascript. तो ऑब्वियसली बात है, इंटरव्यू के अंदर आपको javascript पे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। जैसे ही आप इंटरव्यू में जाते हो, रिएक्ट पे कोई बातचीत नहीं होगी, सीधा इंटरव्यूअर आपसे javascript के फाउंडेशन के क्वेश्चन पूछेगा। जैसे कि वेरिएबल्स क्या होते हैं, प्रोमिसेस क्या होते हैं, क्लोजर्स क्या होते हैं, कॉलबैक क्या होता है, एरो फंक्शन क्या होता है, एरे क्या होते हैं, लूप्स क्या होती है, किस तरह से हम कंडीशन लगाते हैं, ऑब्जेक्ट क्या होते हैं, किस तरह से हम ऑब्जेक्ट की वैल्यू को एक्सेस करते हैं, किस तरह से हम एरे पे लूप लगाते हैं, वो सारी चीजें आपको पूछेंगे। जब आप इन चीजों का आप उसको आंसर दे दोगे, फिर इंटरव्यूअर रिएक्ट जेएस पे आएगा और रिएक्ट जेएस के अंदर वो आपसे पूछेगा कि रिएक्ट जेएस हम क्यों यूज करते हैं, रिएक्ट जेएस के अंदर कंपोनेंट्स क्या है, प्रॉप्स क्या होते हैं, स्टेट क्या है, हुक्स क्या है, ये सारी चीजें वो आपसे पूछेगा। तो पहली चीज आप समझ गए होंगे कि आपको क्या प्रिपेयर करना है, बोलने की जरूरत नहीं है ना, javascript पढ़ना है आपको पहले, है ना। तो javascript आप मजबूत कर लो। अब आप सोच रहे होंगे कि मेरे को क्या हो गया, मैं इस तरह से क्यों बात कर रहा हूँ न्यूज़ वाले की तरह। देखिए, इंसान को है ना टाइम टू टाइम चेंज होते रहना चाहिए, एक ही जगह पे स्टिक रहने से मतलब नहीं है। एक ही लाइफ है, कितनी लाइफ है? एक ही लाइफ। और अगर मैं गेस करूं तो ऑन एन एवरेज 25 के अराउंड ही आपकी एज होगी, मतलब 25 के आसपास। तो आपकी लाइफ के 25 साल तो गए, पच्चीस और बचे हैं और पचास के ऊपर तो आज के टाइम में मेरे को नहीं लगता कोई जीता रहेगा, है ना। तो एक ही लाइफ है, ये लाइफ आपको दोबारा नहीं मिलने वाली है, तो इस लाइफ को अच्छे से इंजॉय करो, है ना, सबके साथ अच्छे से रहो। ऐसे सूमड़े में बैठ के डिप्रेस होने से कोई मतलब नहीं है ना, बैठे रहो डिप्रेस्ड, कोई मनाने नहीं आएगा आपको, है ना। एक ही लाइफ है, इसको अच्छे से खुल के जियो, खुद पे ही एक्सपेरिमेंट करो, लोगों को छोड़ो, खुद पे ही एक्सपेरिमेंट करो कि मैं ये चीज़ करूंगा तो क्या रिजल्ट निकल के आएगा, है ना। आपको रिजेक्शन मिलने से आपकी लाइफ तो ख़त्म नहीं हो जाती ना, उस रिजेक्शन से कुछ सीखो और आगे बढ़ो, और उस रिजेक्शन को अपने दिमाग में रखो कि ये चीज़ मैं वापस ना दोहराऊं। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। वीडियो पसंद है तो लाइक करना and hit the subscribe button also.